स्वागत है हकीम साहब।
बहुत धन्यवाद आपका।
हकीम साहब, कई लोगों का ये सवाल होता है कि अगर हम निरोगी भी हैं, अगर हमें कोई परेशानी भी नहीं है, क्या तब भी हम उन रॉ मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो बेहद कीमती होते हैं, जो आप उनको बताते हैं, चाहे वो गोंद सिया हो, गोंद मोरिंगा हो, जैतून का सिरका हो, एलोवेरा का सिरका हो, जैतून का नमक या फिर कलौंजी का नमक, इन तमाम रॉ मटेरियल का इस्तेमाल किया जा सकता है?
देखिए, कुछ रॉ मटेरियल ऐसे हैं
हम्म।
कि ये रोग के आने को भी रोकते हैं।
जी।
जैसे मैं अक्सर कहता हूँ कि जैतून का सिरका एक ऐसा सिरका है जो 40 साल के बाद लेना चाहिए। वैसे तो पहले भी ले सकते हैं, लेकिन 40 साल के बाद अगर लेंगे तो 40 साल के बाद 4 या 5 रोग हमारे अंदर आने का अंदेशा होता ही है, और उसमें से कौन सा रोग आएगा ये नहीं पता। एक हमारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है हर किसी का, चाहे वो डॉक्टर हो, हकीम हो, कोई भी हो, उसका कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है, यानी खून की वो ज़िद्दी चर्बी जो हमें नुकसान देती है उसे कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। अब ये बढ़ता है तो हमें ब्लड प्रेशर बढ़ता है, क्योंकि जब खून गाढ़ा हो जाता है तो दिल को उसको फेंकने में बड़ी परेशानी होती है, इसलिए ब्लड प्रेशर बढ़ता है। और जब ये मुस्तकिल रहता है तो कभी हमें फालिज भी हो सकता है। दिमाग में अगर ये चर्बी फंस गई तो फालिज हो सकता है, दिल में अगर फंसने लगी तो हार्ट ब्लॉकेज हो सकता है। फिर एक और ख़तरा है कि डायबिटीज़ भी इस उम्र के बाद आती है, लीवर प्रॉब्लम आती है, पेट की प्रॉब्लम आती है, इन्फेक्शंस की प्रॉब्लम आती है, किडनी की प्रॉब्लम आती है। तो इन सब बीमारियों से आप सुरक्षा चाहते हैं तो निरोगी भी ले सकते हैं, और रोग हो गया है तो दो बार लें, और रोग नहीं हुआ है तो एक बार लें, ताकि आप और हम रोग मुक्त ज़िंदगी गुजार सकें।
मेरठ से हैं वैष्णवी, स्वागत है आपका। हेलो वैष्णवी, आपको मेरी आवाज मिल पा रही है? हेलो, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए,
हेलो, मिल रही है मैम? हेलो मैम, मुझे अपनी मम्मी के बारे में पूछना है।
पूछिए।
आ, मैम उनको ना कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है।
उनकी उम्र क्या है?
उम्र उनकी पचा पचपन।
ठीक है वैष्णो देवी जी, देखिए ये उम्र में किसी का भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ता ही है। जो दवा दे रहे हैं वो अभी रोके नहीं, लेकिन एक दवा बता रहा हूँ जो कोलेस्ट्रॉल की दुश्मन है, इसे कहते हैं ज़ैतून का सिरका। असली लें, नकली भी बहुत मार्केट में भी है, नेट पर भी है, असली वाला लेना है। और तीन चम्मच छोटे चाय के चम्मच, टीस्पून जिसे कहते हैं, एक गिलास पानी में मिला के रोज़ाना रात को पिला दिया करें मम्मी को। ये बहुत मुफीद है उन लोगों के लिए जो कोलेस्ट्रॉल के, ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, दिल के मरीज़ हैं और डायबिटीज़ के मरीज़ हैं। आप ज़रूर दिया करें इन्हें, आपकी मम्मी को फ़ायदा मुमकिन है।
आइए बात अगले कॉलर से, पंजाब से हैं लता जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
नमस्कार हकीम जी।
आदाब साहब।
जी भैया मेरा ये सवाल है, एक मेरी बहन है, उसकी उम्र है फोर्टी फाइव ईयर।
हम्म।
उसके ना सिर में फ्रंट फ्रंट में दर्द होता है, साइड में दर्द होता है, मत्थे की साइड में दर्द होता है, आंखों के ऊपर और फ्रंट फ्रंट में दर्द होता है। पंद्रह दिन से हो रहा है दर्द।
ठीक है, नज़ला वगैरह हुआ था अभी कुछ, नज़ला खांसी? अच्छा देखिए, नज़ला खांसी कुछ हुआ हो आपको अभी महीना पंद्रह दिन के अंदर, तो नज़ले की या एलर्जी की दवा जो होती है उससे वो जम जाता है, कफ जम जाता है।
जी।
तो अगर ऐसा हुआ हो तो कफ निकालने की दवा लें। और एक एक्सरसाइज बताता हूँ, वो लें तीन तीन मिनट, तो एक्सरसाइज बताता हूँ। ऐसे बैठें मेरी तरह, और ये ये एक्सरसाइज आपको तीन मिनट रोज़ करनी है, तीन मिनट, थ्री मिनट्स। एक साथ कोई नहीं कर पाता तो एक एक मिनट करके तीन बार में करें पूरे दिन में। एक तो ये, और एक ऐसे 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 पूरी जोर से मोड़ें। देखिए ये ठोडी मेरी यहाँ तक आ जाती है, आपकी नहीं आएगी। जैसी आने लगेगी तो आपकी जो फ्रेंड हैं वो उनका ठीक होना मुमकिन है।
जी, सुल्तानपुर से हैं नीरज, स्वागत है आपका। हेलो।
जी मैडम नमस्ते।
जी नमस्कार।
मेरे दो सवाल हैं हकीम साहब से।
जी।
जी।
मेरी एज है पैंतालीस वर्ष।
हम्म।
मुझे एक महीने से पेशाब में दिक्कत है, पेशाब में जलन हो रही है।
हम्म।
और मेरा दूसरा सवाल है, मेरी वाइफ को पाँच छः महीने से पंजों से ऊपर घुटने से नीचे स्वेलिंग रहती है।
हम्म। उनकी उम्र क्या है?
उनकी उम्र है थर्टी फाइव ईयर।
ठीक है। जी।
तो देखिए पेशाब में इन्फेक्शन अक्सर हो जाते हैं, मर्दों को भी और औरतों को भी। और एक आता है नमक ज़ैतून, ये एक नमक जैसा ही दिखने वाला पदार्थ है जो जिसे रसायन भी कह सकते हैं, जैतून का रसायन। इस ये नमकीन नहीं होता, इसकी पहचान ये नमकीन नहीं होता। मैं इसलिए बता रहा हूँ कि नमक जैसा बिल्कुल दिखता है लेकिन नमकीन नहीं होता, ताकि आप नकली ना ले लें। इसका एक या दो चुटकी एक गिलास पानी में डालें, मिक्स करें और पी लिया करें। आपकी परेशानी ठीक होना मुमकिन है। पेशाब हो, परेशानी हो, इन्फेक्शन हो, जलन हो, पेट में गैस हो, कब्ज़ हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, बहुत सारे रोगों का, गैस वैस का सबका इलाज ये है। तो आप ये इस्तेमाल करें। और आपकी पत्नी के लिए देखिए गोंद स्याह आता है एक, और मैं बड़ा फ़िक्रमंद हूँ कि ये अब नकली बहुत मिलने लगा है। असली आप हासिल करें और आधा आधा ग्राम सुबह शाम खिलाएं। सुबह नाश्ते के बाद, रात को खाने के बाद, दूध से दे दें, पानी से दे दें, जैसे भी चाहें, खाने के बाद ही दें, सिर्फ आधा आधा ग्राम। ये बहुत तेज़ होता है, इससे ज़्यादा लेना मना है। और वेस्टर्न टॉयलेट आपकी पत्नी के लिए ज़रूरी है। ये कुर्सी वाला शौचालय ये बहुत ज़रूरी है, दवा से भी ज़्यादा ज़रूरी है। और कुछ दिन मेहनत ना करें, वज़न ना उठाएं, तो देखिए ये अगर असली मिल गया, नकली बहुत मिलता है, तो पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है। आधा ग्राम सुबह दें, आधा ग्राम शाम, नाश्ते और खाने के बाद। पाँच सात दिन के बाद फ़ायदा शुरू करता है। और सौ ग्राम भी किसी को असली मिल गया तो फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, दिल्ली से हैं दयावती जी, स्वागत है आपका।
नमस्ते मैम।
जी नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
जय हिंद, आदाब। कहिए बहन, क्या हाल है?
ठीक है भाई साहब। भाई साहब ये बताओ, ये गोंद सिया, गोंद मोरिंगा और जैतून का सिरका, ये हम कितने दिन तक रख सकते हैं घर में, खराब तो नहीं होता ये?
हाँ देखिए, दो साल तो नहीं होता कुछ भी, और मॉइस्चर से ज़रा बचा के रखते हैं, या बहुत गर्मी से या बहुत नमी से। तो ये तो सवाल हो गया आपका। और कोई सवाल तो नहीं है आपका?
और कोई सवाल ये है भाई साहब, बच्चे हैं, बे, बेटा है बत्तीस साल का, बेटी है चौंतीस साल की, तो वे ये जैतून का सिरका और अदरक लहसुन का ये बना के ले सकते हैं ना एक टाइम?
हाँ ले सकते हैं।
हाँ ठीक रहेंगे, जैसे ब्लॉकेज ना होएगी तो। अभी तो ठीक, वैसे तो ठीक है, पर ले सकते हैं ना, मतलब कोई कह रहे मुँह हाथ से तो नहीं हो जाएंगे गर्मी से।
<laughs> ना ना, ये तो वहाँ से होंगे भी तो भी ख़त्म हो जाते हैं इससे। ये अजीबो गरीब है। और खाली खाली जैतून का सिरका भी दे सकते हैं इन्हें, वो बाकी चीज़ें नहीं भी मिलाएं तो कोई बात नहीं। और और बताइए क्या सवाल है आपके?
ए, और एक नाती है मेरा छह साल का भाई साहब, उसको ये जैतून का नमक दे सकते हैं? उसके पेट में कभी कभी गैस बन जाती है।
हाँ, आधी चुटकी दे सकते हैं बस, आधी चुटकी।
अच्छा, हाँ ठीक है।
और दिन में एक बार या दो बार, बस आधी चुटकी। जैसे छोटे बच्चों की खुराक होती है चवन्नी भर, जैसे किसी को एक रुपया भर देते हैं तो चवन्नी भर बच्चों छोटों को देते हैं जो बारह साल से कम के हों। और आपके आ, कॉल करने से हमारा प्रोग्राम ही बन जाता है। आपको हमारे व्यूअर्स जानने लगे सब, लाखों।
हाँ जी <laughs> बोलते हैं दयावती जी दिल्ली से अच्छा अच्छा भी बात कराते हैं।
<laughs> और आपका फ़ोन नहीं आता तो ये त्यागी जी भी आप पूछते हैं, आज फ़ोन नहीं आया दयावती जी तुम्हारी बहन का।
ना फोन तो मैं करती हूँ पर मेरे बच्चे ना गुस्सा करते हैं, कहते हैं और किसी का भी नंबर आन दिया करो।
<laughs> उन्हें पता ही नहीं आपका हमारा रिश्ते का।
<laughs>
देखिए हमारे अलावा ये भी आपसे मोहब्बत करने लगे त्यागी जी, और इनके लिए भी थोड़ा दुआ किया करिए।
हाँ जी। और बेटी तो किसी को परेशान नहीं होती है ना, तो ऐसे बोलती है मम्मी से पूछ लो दवाई, मम्मी से पूछ लो।
और कोई सवाल? <laughs>
<laughs>
जी।
नहीं, जब आप तक मेरे सारे नुस्खे पहुँच गए जिस दिन, तो उस इलाके में तो आप ही प्रैक्टिस करना, हमारा तो रिटायरमेंट हो जाएगा और आपके यहाँ लोग चक्कर लगाएँगे। लेकिन अच्छी बात यह कि आपको असली नकली की पहचान हो गई। आप तो दुकानदारों को बता देती है नकली बेच रहे हो, ये बहुत अच्छा होगा। एक आदमी दो आदमी तो मेरे ऐसे हुए जो दुकानदारों को भी असली चीज़ बता सकते हैं, चाहे वो वैद्य नहीं है लेकिन सीख तो लिया इतना।
हाँ।
और मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आप फ़ोन करते हैं। बहुत शुक्रिया आपको फ़ोन करने का।
सुरेश देवी जी हैं हरियाणा से, स्वागत है आपका।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार।
हकीम जी नमस्कार।
जय हिंद, आदाब।
जय हिंद सर। सर मेरे तीन सवाल हैं।
हम्म।
जैसे मेरी बहन की बेटी है, उसकी हाइट कम है, वो पंद्रह साल की है।
हम्म।
हम्म।
और दूसरा सवाल है, मेरा पाँच साल से वजन बढ़ गया है।
हम्म।
मैं नींद की दवाइयाँ लेती हूँ, उन उनके बाद मेरा वजन बढ़ गया है।
हम्म।
और तीसरा सवाल है कि मेरी ट्यूबें ब्लॉक हो रही हैं, जैसे हम टेस्ट ट्यूब करवाना चाहते हैं, उनके लिए कोई उपाय हो तो बताओ। दोनों ट्यूबें बंद है।
आपकी उम्र क्या है?
दो मेरी सैतालीस साल है।
ठीक है।
मेरे मेरे पास दो बेटी हैं।
जी।
ठीक है, ठीक है। हाँ देखिए, पहला सवाल क्या है?
पहला सवाल है कि इनकी बच्ची है पंद्रह साल की, हाइट कम है।
अभी गुंजाइश हो सकती है उसमें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद असली, नकली बहुत मिल रहा है। एक ग्राम रोज़ाना पानी में, दूध में या नारियल पानी में मिला के रोज़ाना एक बार दें। सफ़ेद गोंद मोरिंगा, ये नकली बहुत मिलता है, असली लेने की ज़िम्मेदारी आप लें और बच्ची को फ़ायदा मुमकिन है। दूसरा सवाल,
इनका खुद का सवाल है कि इनका वेट बढ़ गया है और इन्हें लगता है कि नींद की दवाइयाँ लेने से और ट्यूब ब्लॉक है इनकी दोनों।
तो देखिए एक एक दवा बता रहा हूँ, ये तीनों को आपके रोगों में फ़ायदा करेगी। आपकी नींद की गोली भी छूट सकती है, वज़न भी कम हो सकता है और ट्यूब्स भी खुलना मुमकिन है। देखिए दवा एक है लेकिन काम बहुत कर, कार्य बहुत करती है। एलोवेरा का सिरका, सिरका विनेगर, एलोवेरा का विनेगर तीन चम्मच या चार चम्मच, छोटे चाय के चम्मच, एक गिलास पानी में डालें, एक चुटकी में जितना खाने का सोडा आए वो उसमें डालें, मिक्स करें और रात के समय जब भी आपका सोने का समय हो, सोने का समय हो तो उस वक्त पीकर सो जाया करें। ये तीनों काम आपके लिए ये करते हैं। आप भरोसा रखें कि अगर आपने असली चीज़ें ली तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी, दो ही सवाल थे हकीम साहब।
तीसरा, अच्छा।